नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel पर एक बार फिर। तो आज हम आपके लिए लेकर आए SBI की जो प्रोबेशनरी ऑफिसर की जो वैकेंसी निकली हुई है, कौन सी वैकेंसी है पूरी जानकारी हम आपको देंगे, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, आपका एग्ज़ाम कहाँ होगा और इसके साथ साथ सिलेबस क्या होगा और एग्ज़ाम किस प्रकार से आपका होगा, पूरी जानकारी हम आपको देंगे। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, हर स्टेट के अलग अलग वैकेंसी रिजर्व है इसमें। तो जो भी वैकेंसी भरी जाएंगी पूरी हम आपको जानकारी देंगे कि कौन से स्टेट की कितनी वैकेंसी भरी जाएंगी। लास्ट तक देखिएगा, शॉर्ट वीडियो बनाने की हम पूरी कोशिश करेंगे। आपका जो भी सवाल होगा उसके बाद अगर आपको लगता है कि हमने आपको कुछ नहीं बताया तो आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि रिक्रूटमेंट प्रोबेशनरी ऑफिसर की ये वैकेंसी ये भरी जाएंगी। रिक्रूटमेंट SBI की है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम आपने सुना होगा। 22/4/2019 इसकी लास्ट डेट है, 2/4/2019 को ये इसकी आपने बहुत से चैनल पर देखी होगी इसकी जानकारी। हमने आपको इसलिए नहीं बताया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की jobs हो या फिर इस प्रकार की बैंक की जॉब, आपको आराम से नॉर्मली आप इसके बारे में आपको सूचना मिल जाती है, इसलिए हमने आपको नहीं बताया था। परंतु बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि आप हमें इस चैनल के जरिए SBI के बारे में बताइए, जो रिक्रूटमेंट की जितने भी notification निकली हुई है SBI की प्रोबेशनरी ऑफिसर्स की, तो इस पर हम आपको जानकारी दे रहे हैं। जो मेन है इसकी डेट कब थी, 2/4/2019 से लेकर 22/4/2019 तक आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ साथ इसमें बताया हुआ है एडवर्टाइजमेंट नंबर जो आपका मेन था, PO की ये पोस्ट है, ठीक है। PO का नाम आपने सुना होगा, प्रोबेशनरी ऑफिसर। और डेट एडवर्टाइजमेंट नंबर का आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। और ये वेबसाइट है bank.com, ठीक है, bank.sbi/career ये वेबसाइट होगी। और अगर आप यहाँ से अप्लाई नहीं करना चाहते तो आप www.sbi.co/career इस पर आप लॉगिन करके पूरी जानकारी ले सकते हैं और अप्लाई ऑनलाइन आप कर सकते हैं। पूरी जानकारी हम आपको इसी चैनल के माध्यम से बताएंगे, तो अंत तक देखिएगा। और फिर भी अगर आपको लगता है कि हमने आपको कुछ नहीं बताया तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो एग्ज़ाम जो होता है आपका उसी प्रकार से होगा, पहले प्री होगा, उसके मेंस होगा, उसके बाद फिर इंटरव्यू होगा आपके, उसके बाद फिर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। जो मेन है कि आपकी वैकेंसी कौन कौन सी है तो वो हम आपको बता देते हैं पहले इसमें। तो सबसे पहले तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट जो है आपकी वो है 2/4/2019 से लेकर 22 अप्रैल तक। 2 अप्रैल से 22 अप्रैल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ीस क्या होगी तो वो हम आपको बता देंगे, परंतु उसकी डेट जो है वो सेम रहेगी पेमेंट सबमिट करवाने की आपकी। अब जो मेन है कि download of call letter for online prelim examination, ये आपको बताया हुआ। तो थर्ड वीक ऑफ मई 2019 को आपके जो ये प्रीलिम होगा SBI probationary officer का।
थर्ड में मेन कि आपके जिस दिन इलेक्शन हो जाएंगे उसके इलेक्शन के बाद ये लोकसभा के जो चुनाव हो रहे हैं उसके 1-2 दिन के बाद आपका ये प्रीलियम होगा। आज जो ऑनलाइन प्रीलियम एग्जामिनेशन होंगे वो 8, 9, 15, 16 जून 2019 को ये होंगे। तो डेट भी इसमें आपको बताई हुई है। ऑनलाइन ये कॉल लेटर डाउनलोड करने की डेट हमने आपको बता दी कि मई के थर्ड वीक में आपके जो कॉल लेटर है, आपको जो एडमिट कार्ड होते हैं वो आप ऑनलाइन निकाल सकते हैं। अब जो इसका ऑनलाइन प्रीलियम एग्ज़ाम होना है आपका वो 8, 9, 15 और 16 जून को होगा। और जो रिजल्ट आएगा, जो आपका प्रीलियम का रिजल्ट आएगा वो आएगा फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद download of call letter for online main examination, तो जो लोग प्रीलियम को क्वालिफाई कर जाएंगे या जिनका नंबर लग जाएगा वो उसके बाद मेंस के लिए जाएंगे। तो मेंस का जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपको मिलेगा सेकंड वीक ऑफ जुलाई, ये आपको एडमिट कार्ड आपका मिल जाएगा। Conduct of online main examination जो होगा आपका 20/7/2019 को, जुलाई 20 को आपका मेंस होगा इसका। और declaration of result of main examination ये कब होगा, तो इसका रिजल्ट जो मेंस का निकलेगा आपका वो थर्ड वीक ऑफ अगस्त ये निकलेगा आपका। 24 से 25 अगस्त तक आपका ये रिजल्ट आ जाएगा मेंस का। उसके बाद download of call letter to for group exercise and interview के लिए आपका जो कॉल लेटर आएगा वो फोर्थ वीक ऑफ अगस्त ये 2019 को। अब जो conduct of group exercise and interview जो सितंबर 2019 में होगा। और डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल रिजल्ट जो आएगा आपको वो सेकंड वीक ऑफ अक्टूबर 2019 को ये आपका रिजल्ट आ जाएगा। पूरी जानकारी आपकी स्क्रीन पर आ रही है और अगर आपको इसके में कुछ ऐसा लगता है कि हमने आपको नहीं बताया तो वो हमसे आप पूछ सकते हैं। Website आपकी स्क्रीन पर आ रही है sbi.bank.sbi. ये co. / या फिर कैरियर, ये जो वेबसाइट आपकी स्क्रीन पर आ रही है bank.sbi/career या sbi.co.in/career, इस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। एससी के लिए कितनी पोस्ट है वो आप देख लीजिएगा। एससी के लिए होगी 300 वैकेंसी इसमें भरी जाएगी जो शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं। अब एसटी वालों के लिए आपको पता है 7% आरक्षण है इनके लिए एसटी के लिए, और 185 पोस्टें भरी जाएंगी। 14% एससी एसटी का आरक्षण है और 27% इंडिया की बात करें हम ओबीसी के लिए आरक्षण है। जो इकोनॉमिक बेकर सेक्शन है इसके लिए जो EWS है इसके लिए 200 पोस्टें भरी जाएंगी। जनरल की 810 पोस्टें होगी और टोटल जो है 2000 होगी। उसके बाद ये जो है ये अलग से जैसे फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए अदर जो एक्स सर्विस मैन है उनके लिए वैकेंसी अलग से दी हुई है।
अब जो main reservation of the person with disability ये आपको बताया हुआ है। तो जो फिजिकल हैंडीकैप्ड है उनके लिए रिजर्वेशन में बताया हुआ 4% इसके लिए रिजर्व होगी। और इसके बाद जो LD है इसके लिए लोकोमोटिव डिसेबिलिटी, ये आप देख लीजिए, a person inability to excite, जो पूरी जानकारी जो आपकी स्क्रीन पर आ रही है इसको आप पढ़ सकते हैं। और जो मेन है इसके लिए कि आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके लिए इसके लिए चाहिए वो क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी आपकी क्या होनी चाहिए, तो हम graduation in discipline from a recognized university. और अगर आप ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट मीन्स कि आप BA, BCom, BSc, BBA, BCA आपने जो भी किया है तो फिर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए। और इसमें एक बात और बताई हुई है, जो लोग अभी मान लो आप लास्ट सेमेस्टर है आपका, अभी मान लो आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आपका लास्ट सेमेस्टर है, तो लास्ट सेमेस्टर वाले भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें बताया हुआ है कि जो फाइनल सेमेस्टर है जिनका, वो लोग भी अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। तो 31/8/2019 जो है इसका आपका एग्जामिनेशन बिफोर the graduation, आप जब पास हो जाएगी तो वो बाकी सर्टिफिकेट तब तक आपका जो सेमेस्टर का रिजल्ट है वो भी आ जाएगा और पूरी जानकारी वो आपको इसमें दी हुई है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो अदर इंफॉर्मेशन आपके लिए लो विजन, हेयरिंग इम्पायर्ड या अदर जो भी है फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए, तो आपको पता है कि इनके लिए क्या होता है। अब जो इसमें फेज़ 1 में ग्रुप के जो 20 मार्क्स हो गए आपके ये फेज़ थर्ड में, और पूरी जो जानकारी वो हम आपको इस चैनल के जरिए दे रहे हैं। इसमें इसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो हम आपको दे देंगे, परंतु कैटेगरी वाइज जो इनमें वैकेंसी दी हुई है वो आप देख लीजिएगा। तो किस प्रकार से आपके ये वैकेंसी भरी जाएंगी वो आपको दी हुई है, आपकी स्क्रीन पर आ रही है। SC 1 SC, तो पूरी जो जानकारी वो आपकी स्क्रीन पर आ रही है। मेन जो सबकी निगाह रहती है कि सिलेक्शन प्रोसीजर किस प्रकार से होगा इसका, तो सिलेक्शन जो प्रोसीजर है प्रीलियम एग्जामिनेशन जो आपका होगा ये प्रीलियम एग्जाम, ठीक है। इसके लिए नेम ऑफ टेस्ट होगा, पहले इंग्लिश लैंग्वेज में आपका आएगा इसमें, और 30 क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे, और इसके साथ ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आएंगे आपको 35 मार्क्स के। नंबर ऑफ क्वेश्चन बता रहे हैं हम आपको। और इसके बाद रीजनिंग एबिलिटी ये आपको आएगी, और टोटल हो गए इसके 100, ये आपकी स्क्रीन पर आ रही है 100 मार्क्स। और उसके बाद marks of total maximum marks 100 हो गया, और जो इसके लिए टाइम होगा वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। पहले इंग्लिश लैंग्वेज के लिए आपको 20 मिनट में लगेगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए आपको 20 मिनट में लगेगा, रीजनिंग एबिलिटी के लिए आपको 20 मिनट में लगेगा। टोटल टाइम होगा एक घंटा आपका। और उसके बाद जो आपका मेंस होगा पेज 2 होगा, उसमें आप देख लीजिएगा क्या क्या आएगा। तो 200 नंबर के आपके ये क्वेश्चन हो गए, और रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड के आपको क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन सीरियल नंबर जो 1 है इसको आप देखिएगा। डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ये आपको आएंगे 35 क्वेश्चन आएंगे और 60 मार्क्स के आपको आएंगे ये। और उसके बाद जो जनरल इकोनॉमी बैंकिंग अवेयरनेस के आपको क्वेश्चन आएंगे 40 नंबर ऑफ क्वेश्चन हो गए और टोटल मार्क्स इसके हो गए 40। इंग्लिश लैंग्वेज के आपको 35 क्वेश्चन ये आएंगे और नंबर ऑफ मार्क्स हो गए इसके 40। तो टोटल टाइम आपको 3 घंटे इसमें मिलेंगे और नंबर आपके हो गए 200, 155 ये क्वेश्चन आएंगे और टाइम जो होगा 3 घंटे इसमें आपको बताया हुआ है। और इसके बाद जो नंबर ऑफ चांसेस ये आपको बताया हुआ है, तो क्या क्या है वो आपकी स्क्रीन पर इसमें आ रहा है। अब जो मेन होता है कि how to apply, आप कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। ये वेबसाइट हमने आपको तीसरी बार बता रहे हैं, ये वेबसाइट आपको दी हुई है, इन पर आप ये रजिस्ट्रेशन जो है वो आप देख लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन और पेमेंट फीस आपकी जो ऑनलाइन होगी वो किस प्रकार से होगी, ये sbi.co.career ये /career ये आपकी स्क्रीन पर वेबसाइट आ रही है। वेबसाइट का लिंक जो हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे ताकि आप डायरेक्ट इसके लिए रजिस्ट्रेशन पर पहुंच सकें। और आपको जो जानकारी दी गई है वही आपको चाहिए। आपके पास एक ईमेल आईडी होनी चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, ये जो ऊपर आपको बताया हुआ है। अगर आपके पास ये है तो फिर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी भी इन पर आप देख चुके हैं। अब जो मेन है इसके लिए कि एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ होंगे इसके, तो मेन जो है वो आपकी स्क्रीन पर आ रही है। अब कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश सेंटर आपकी स्क्रीन पर आ रही है। अगर नहीं दिख रही आपको तो एक बार हम आपको जूम करके दिखा देते हैं इसको। और जो मेन है लोग जो इस चैनल से जुड़े हुए मैक्सिमम, तो उनके स्क्रीन पर सेंटर आ रहे हैं। असम, बिहार, चंडीगढ़ के कहाँ हो गए और छत्तीसगढ़, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश के बद्दी, बिलासपुर, धर्मशाला, हमीरपुर, कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सिरमौर, सोलन और ऊना में ये आपके प्रीलियम के सेंटर हो गए। और जम्मू कश्मीर के हो गए बारामूला, जम्मू, कठुआ, सांबा और श्रीनगर में आपके एग्ज़ाम हो गए। महाराष्ट्र के अमरावती, औरंगाबाद, चंद्रपुर, दुल्ले, जलगांव, तो पूरी जानकारी आपकी स्क्रीन पर आ रही है कौन कौन से सेंटर है। मणिपुर का जो होगा इम्फाल में होगा और मेघालय का रिबो शिलोंग ये आपके सेंटर होंगे। नागालैंड का कोहिमा में होगा और दिल्ली एनसीआर के जो सेंटर है वो फरीदाबाद, गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, गुड़गांव ये आपके सेंटर होंगे। और हर स्टेट के लिए हर सेंटर जो हर स्टेट के लिए दिए हुए तो वो उनको आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। Guidelines for screening and upload signature to photograph ये आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, तो वो आपको बताया हुआ कि क्या क्या आपने करना है और किस प्रकार से इसके लिए आप अप्लाई करोगे। तो पूरी जानकारी आपकी स्क्रीन पर आ रही है। वीडियो को अगर आप अच्छा लगे तो लाइक करिएगा। पूरी जो जानकारी है जो मेन आपके लिए हरियाणा के सेंटर हमने आपको नहीं बताया, तो हरियाणा के जो सेंटर हो गए अम्बाला, बहादुरगढ़, हिसार, करनाल, कुरुक्षेत्र, पलवल, यमुनानगरी आपके सेंटर होंगे। और पंजाब के हमने आपको सेंटर बता दिए कि कौन से सेंटर है पंजाब के लिए। अमृतसर, बठिंडा, फतेहगढ़ साहिब, जलंधर, लुधियाना, मोहाली, पठानकोट, पटियाला, ये फगवाड़ा, संगरूर, ये बिल्कुल आपके सेंटर हो गए। राजस्थान के अजमेर, अलवर, भीलवाड़ा, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा, सीकर, उदयपुर, ये आपके सेंटर हो गए। सिक्किम का ये गंगटोक होगा और तमिलनाडु के सेंटर आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। यूपी के जो सेंटर हो गया आगरा, अलीगढ़, इलाहाबाद, बरेली, बुलंदशहर और फैज़ाबाद, गोंडा, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मथुरा, मेरठ, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर और वाराणसी, ये आपके सेंटर हो गए इसमें। और उत्तराखंड के देहरादून, हल्द्वानी, हरिद्वार, रुड़की, ये आपके सेंटर हो गए। तो ये थी आज की जानकारी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए। आप अगर ग्रेजुएट है और जिनका लास्ट सेमेस्टर वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे साथ बने रहेगा। HP के या पंजाब, हरियाणा, यूपी, MP, जहाँ से भी आपको आपकी स्टेट की गवर्नमेंट jobs की जो भी नोटिफिकेशन आएगी हम आपको सबसे पहले आपको इस चैनल के जरिए देंगे। तो इस पर हमने आपको लेट इसके लिए जानकारी दे रही है क्योंकि ये जो वैकेंसी भरी जाती है इनके बारे में नॉर्मली आप तक ये सूचना पहुंच जाती है कि ये वैकेंसी भरी जा रही है। आज के लिए इतने ही, नमस्कार दीजिएगा ज़्यादा, धन्यवाद, जय हिंद।